Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम देखेंगे कल के लिए निफ्टी की स्ट्रेटजी। तो एज एक्सपेक्टेड हमने निफ्टी में अच्छा खासा शॉर्ट स्पेस देखा। लगभग हमने 350 से 400 पॉइंट का हाई भी लगाया, 16,700 प्लस के लेवल देखे, वहाँ से करेक्ट होके 16,566 पे बंद हुए, लगभग 200 पॉइंट के गेन के साथ 1.23%। तो एज एक्सपेक्टेड हमें पता था कि निफ्टी जो है तो एक अच्छी खासी रिकवरी दे सकता है, और जिन्होंने भी लॉन्ग साइड पे पार्टिसिपेट किया होगा या फिर ऑप्शन साइड पे, उन्हें अच्छा खासा प्रॉफिट शुरू में मॉर्निंग में ही मिल गया। प्रॉफिट बुकिंग तो आनी ही थी, क्योंकि यहाँ जो है तो एनवायरनमेंट बहुत ही वोलेटाइल है, और जैसे मैंने कहा था कि जिस तरह से अभी थोड़ा सा एनवायरनमेंट कूल ऑफ हो रहा है, मगर यहाँ वोलेटिलिटी हाई रहेगी और यहाँ जो छोटे ट्रेडर्स है उनको वाइप आउट करने की मार्केट जो कोशिश कर रहा है वो कंटिन्यू रहेगी। यहाँ जो वीक हार्टेड है या फिर जो वीक हैंड रहते हैं, ऐसे मूव के साथ वो बाजार से हट जाते हैं, ताकि बाजार जो है तो जो स्ट्रांग है हैंड से उनके हाथों में जाए और एक सही दिशा तय करे। तो ये जो है तो ये कॉमन फिनोमिना है मार्केट का, और ये बीच बीच में ऐसे मूव्स आते हैं जिसके वजह से जो वीक ट्रेडर है वो वाइप आउट हो जाते हैं मार्केट से, और मार्केट जो है तो फिर से मूव ऑन कर लेता है। तो शुरू करते हैं एनालिसिस विथ वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे आप देख सकते हैं कि अभी हम जो है तो पॉजिटिव टर्न हुए हैं, और जैसे मैंने कहा था कि ये पॉजिटिव टर्न अराउंड जो है तो कंटिन्यू हो सकता है, वो ऑलरेडी हम देख रहे हैं वीकली चार्ट पे लगभग हम 300 पॉइंट के साथ गेन के साथ ट्रेड कर रहे हैं फॉर the week, लगभग 2% ऊपर। और ये जो कंटिन्यूशन है ये आगे भी चल सकता है। तो यहाँ ऊपर जो अभी मुझे वीकली चार्ट के अनुसार जो टारगेट लगता है वो 17,150 का लगता है। जो हमारा 50 वीक का जो एवरेज था उसका टारगेट अचीव हो चुका है, जो 16,450 था, हम उसके ऊपर बंद हुए हैं। तो जब तक हम 16,450 के ऊपर बंद है वीकली बेसिस पे, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जो शॉर्ट कवरिंग रैली है ये मीडियम टर्म में 17,150 तक जा सकती है या फिर उसके ऊपर भी जा सकती है, मगर फिलहाल 17,150 का लेवल पकड़ के चलिए। तो यहाँ जो है तो ये शॉर्ट कवरिंग है प्योर, यहाँ बाइंग नहीं हो रही है। ये मोस्टली जो बड़े ट्रेडर्स ने ऊपर के लेवल पे शॉर्ट किया था वो उनको कवर कर रहे हैं। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि रेड कैंडल बनी है, तो ये जायज़ था क्योंकि 200 डेज का एवरेज इतना जल्दी टूटने वाला नहीं है। वहाँ से अच्छा खासा सप्लाई आया और हमने आज जो है तो हाई लगाया था लगभग 16,750 का, लो था लगभग 16,450 का। तो हमने 300 पॉइंट की रेंज देखी और थोड़ा सा लोअर लेवल से रिकवर होके 16,566 पे बंद हुए लगभग 200 पॉइंट के गेन के साथ। तो यहाँ कल के लिए मेरा जो ट्रेड रहेगा वो मुझे लगता है कि लॉन्ग साइड पे ही बनाना चाहिए, मगर वो बनाना है आपको जब निफ्टी 16,700 का लेवल क्रॉस करेगा, अगर आपको पोजिशनल ट्रेड बनाना है तो 16,700 का लेवल आपको क्रॉस कर देना है, करने देना है निफ्टी को, और फिर आपको लॉन्ग जाना है। और आपका जो टारगेट बनेगा पोजिशनल टारगेट, वो बनेगा 17,150 से लेकर 17,200 के टारगेट के लिए आप लॉन्ग कर सकते हो। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 16,500 के नीचे रहेगा। तो इस ट्रेड में जो है पोजिशनल ट्रेड में स्टॉप लॉस रहेगा आपका 200 पॉइंट का और टारगेट बनेगा आपका लगभग वहां से 400 से 500 पॉइंट का। तो अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड है अगर आपको पोजिशनल स्विंग ट्रेड लेना है तो। अभी देखते हैं आवरली चार्ट और कल के लिए इंट्राडे या फिर पोजिशनल ट्रेड क्या हो सकता है। तो आप देख सकते हो कि हम ओवरसोल्ड रीजन से अच्छे खासे शॉर्ट कवरिंग की और यहाँ से जो है तो अभी थोड़ा सा रिट्रेस हो रहे हैं। यहाँ नीचे जो सपोर्ट दिखाई दे रहे हैं मुझे वो है लगभग 16,350 के अराउंड और मेजर सपोर्ट है हाँ 16,300 से 16,400 के बीच में अच्छा खासा सपोर्ट है। तो इस रेंज में आपको कल एक्यूमुलेट करना है। अगर आपको इंट्राडे और पोजिशनल एक दो दिन के हिसाब से ट्रेड लेना है तो 16,300 से 400 के बीच में हम एक्यूमुलेट करेंगे। हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 16,230 के नीचे और जो टारगेट बनेगा मेरा पहला टारगेट रहेगा 16,825 और उसके बाद में जो है तो 17,000 के टारगेट मैं लेकर चलूंगा। और ये जो ट्रेड रहेगा ये कम से कम 1 से 2 दिन के लिए वैलिड रहेगा मेरा, मतलब फ्राइडे और मंडे के दिन के लिए ये ट्रेड मैं लेकर चलूंगा। तो आपको लॉन्ग करना है निफ्टी 300 और 400 के बीच में, 16,300 और 400 के बीच में मिलता है तो लॉन्ग करना है। स्टॉप लॉस 16,230 के नीचे, टारगेट 16,850 17,000 के। और ऑप्शन ट्रेडर जो है तो वो 16,300 का जो कॉल ऑप्शन है नेक्स्ट वीक का, उस पर डिप्स पे बाय कीजिए, उसमें एक्यूमुलेशन कीजिए थोड़ा थोड़ा विथ स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस। और जो स्टॉप लॉस सेम रहेगा। अगर फ्यूचर जरा 16,230 के नीचे स्लिप करता है तो उस ऑप्शन में जो भी लॉस होगा वो लेकर निकल जाना पड़ेगा। अगर 16,600, 850 और 17,000 के लेवल आते हैं तो निफ्टी में उस ऑप्शन में आपको 2x to 3x gain देखने को मिल सकते हैं। या फिर आप फोकस कर सकते हो 16,800 का जो मंथली एक्सपायरी का कॉल ऑप्शन है मार्च सीरीज का, उस पर फोकस कर सकते हो। अगर निफ्टी 300 और 400 के बीच में आता है तब उस ऑप्शन में आपको एक्यूमुलेशन स्टार्ट करना है। आपका स्टॉप लॉस सेम रहेगा। अगर फ्यूचर 16,230 के नीचे स्लिप करता है तो उस ऑप्शन में जो भी लॉस हो रहा होगा आपको वो लेकर निकल जाना पड़ेगा। ऊपर 16,850 और 17,000 आते हैं तो उस ऑप्शन में आपको लगभग 80 to 100% gains दिखाई दे सकते हैं। तो ये मेरे फोकस रहेंगे दोनों स्ट्राइक प्राइस। वीकली पे ज़्यादा रिस्क है, उसमें जो है तो ज़्यादा लॉसेस देखने, प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा मगर लॉसेस भी ज़्यादा होंगे क्योंकि वो जो है तो ज़्यादा वोलेटाइल रहता है। Monthly as compare to weekly come volatile रहता है, उसमें प्रॉफिट कम मिलता है मगर as compare to weekly losses बहुत ही कम होते हैं। तो I mostly prefer monthly, जिन्हें वीकली करना है तो वो वीकली कर सकते हैं। और जिन्होंने भी आज शायद आपने प्रॉफिट कमाया होगा तो उनको जो है तो कॉन्ग्रेचुलेशन, और कल के लिए आपको जो है तो ऑल the best. तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मेरे साथ लाइव मार्केट में ट्रेड करना चाहते हो तो मेरे सर्विसेज का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ जाकर ज्वाइन कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.